और वहीं उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने बिना नाम लिए कांग्रेस पार्टी पर जुबानी वार किया और सीएम धामी ने कहा कि हमने अपना एक नायक खोया और एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में तेरह वीर योद्धा मारे गए और पूरे देश शोक में डूबा था और जनरल बिपिन रावत ने उत्तराखंड के लिए बहुत सपने देखे थे और उनका प्रदेश को आगे बढ़ाने का एक विजन था। और सीएम ने कहा कि जिस वक्त जनरल बिपिन रावत का अंतिम संस्कार हो रहा था और एक राजनीतिक दल के कार्यकर्ता महोत्सव मना रहे थे और सीएम ने कहा कि गोवा में इस दल का चुनावी कार्यक्रम हो रहा था और ऐसा लगता है कि वह लोग इस देश में उन लोगों का केवल शरीर रहता है, आत्मा कहीं और बसती है। ऐसे लोगों को देश से कोई लेना देना नहीं है। सीएम धामी ने ये बातें जन सुझाव रथों को रवाना करने के लिए आयोजित कार्यक्रम में कही है। और धामी ने कहा कि सुझाव रथ उनतीस विधानसभा क्षेत्रों में जाएँगे। और सीएम ने कहा कि पीएम मोदी की कुमाऊं में रैली 24 दिसंबर को होगी और इसमें वो हजारों करोड़ों की योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण भी करेंगे। और धामी ने आगे कहा कि जब उत्तराखंड 25 साल का होगा उस समय राज्य को देश के सर्वश्रेष्ठ राज्यों में शामिल कराना है। और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने कहा कि पार्टी ने 70 जन सुझाव रथ तैयार किए और आज उनतीस रथों को यहां से विधानसभा क्षेत्रों में भेजा जा रहा है। देहरादून से इकतालीस रथों को भेजा जाएगा और इनके माध्यम से लोग सुझाव देंगे और उसे दृष्टि पत्र में शामिल किया जाएगा। और इस दौरान शहरी विकास मंत्री बशिंदर भगत ने भी विचार रखे थे। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की 16 दिसंबर को देहरादून के परेड ग्राउंड में आयोजित होने वाली रैली को लेकर पार्टी ने जोर शोर से तैयारियाँ शुरू कर दी और इसको लेकर जहाँ पार्टी के वरिष्ठ नेता बैठकें कर रणनीति बनाने के काम में जुटे, वहीं प्रदेश भर में विधानसभा वार जनसंपर्क अभियान शुरू किया गया। और 16 दिसंबर को देहरादून के परेड ग्राउंड में भारत पाकिस्तान युद्ध में भारत के ऐतिहासिक विजय के उपलक्ष्य में जनसभा और सम्मान समारोह का आयोजन किया गया और रैली को और रैली की तैयारियों को लेकर पार्टी के प्रदेश प्रभारी देवेंद्र यादव सहित अध्यक्ष गणेश Godiyal, पूर्व सीएम हरीश रावत और तमाम वरिष्ठ नेता पहले दौर में जिलावार प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक ले चुके हैं और रैली में प्रदेश भर से अधिक से अधिक लोगों की भीड़ जुटाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया। और इसी क्रम में पार्टी जहाँ विधानसभा वार जनसंपर्क अभियान चला रही और वहीं जिलावार पद यात्राओं और मशाल जुलूस भी निकाले जा रहे हैं। और पार्टी राहुल गांधी की रैली के माध्यम से अधिक से अधिक भीड़ जुटाकर प्रदेश में सत्ता परिवर्तन का संदेश देना चाहती है, इसलिए उसके नेताओं के लिए इस रैली को सफल बनाना बड़ी चुनौती के तौर पर देखा जा रहा है। और राहुल गांधी की 16 दिसंबर को परेड ग्राउंड में होने वाली रैली के लिए पार्टी की ओर से समन्वय समिति का गठन भी किया गया। और प्रदेश महामंत्री संगठन मथुरा दत्त जोशी ने बताया कि यह समिति पूर्व सैनिकों, शहीद सैनिक परिवारों और पार्टी नेताओं के बीच समन्वय बनाने का काम भी करेगी। और समिति में प्रयागदत्त भट्ट, पी के अग्रवाल, नवीन जोशी, खजान पांडे, अनुपमा रावत, शांति प्रसाद भट्ट, पुरुषोत्तम शर्मा, जयेंद्र रमोला, ओम प्रकाश सती और संग्राम सिंह पुंडीर को शामिल किया गया है। और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गणेश Godiyal ने रविवार को परेड ग्राउंड पहुंचकर रैली स्थल का जायजा भी लिया और इस दौरान उन्होंने कार्यकर्ताओं को व्यवस्थाओं को लेकर तमाम निर्देश दिए। उन्होंने बताया कि वो रैली की सफलता के लिए सभी कार्यों पर खुद नजर बनाए हुए हैं और इस दौरान उनके साथ कार्यकारी अध्यक्ष प्रकाश जोशी, राजेश चमोली, अमरजीत सिंह, नरेश नौटियाल जैसे नेता मौजूद थे। और पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक साल 1971 में हुई थी और तब देश के प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के मजबूत नेतृत्व में भारतीय सेना ने अपने अदम्य साहस का लोहा मनवाते हुए पाकिस्तान की सेना पर ऐतिहासिक विजय हासिल की थी और बांग्लादेश का उदय हुआ। और 16 दिसंबर को इसे ऐतिहासिक विजय की 50वीं वर्षगांठ पर उनके नेता Rahul Gandhi वीर सैनिकों और उनके परिजनों का सम्मान करेंगे।